नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। थूक कर चाटना इसी को कहते हैं, अहंकार की हार इसी को कहते हैं। ये कहना है राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल tejpratap yadav का। आपको बताएं कि जिस तरह से आज PM Modi की तरफ से ऐतिहासिक फैसला लिया गया, तीन कृषि कानून को वापस लेने की बात कही गई, इसको लेकर अब विपक्ष की तरफ से PM Modi पर हमले किए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि अहंकार अब टूट चुका है। बता दें कि tejpratap yadav ने ट्वीट करते हुए PM Modi पर हमला बोला है और साथ ही साथ थूक चाटने की बात कही है। बता दें कि tejpratap yadav ने अपने इस ट्वीट में लिखा है, थूक कर चाटना इसी को कहते हैं, अहंकार की हार इसी को कहते हैं, किसान एकता जिंदाबाद, बेरोजगारी, भुखमरी, महंगाई और भ्रष्टाचार के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी और हमारी एकता जीतती रहेगी। जय हिंद, वंदे मातरम, हैशटैग farm laws. यानी कि जहां एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से तीन कृषि कानून को वापस लेने का ऐतिहासिक फैसला लिया गया, तो वहीं दूसरी तरफ अब विपक्ष के नेता का कहना है कि अब PM Modi का जो अहंकार था वो टूट चुका है। बीते एक सालों से जिस तरह से किसानों की तरफ से विरोध प्रदर्शन किए जा रहे थे, इस काले कानून को वापस लेने की बात कही जा रही थी, तो वहीं दूसरी तरफ अब केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला जा रहा है और बताया जा रहा है कि किस तरह से इस सरकार का अहंकार टूट चुका है और अब आखिरकार इस सरकार ने किसान के हित में फैसला लिया है। बता दें कि tejpratap yadav ने इसके साथ ही एक और ऐलान किया है और बताया है कि इसी तरह से जो प्रदर्शन है वो जारी रहेगा, चाहे वो भ्रष्टाचार का मामला हो, महंगाई का मामला हो, अनेकों तरह के मामले को लेकर इस सरकार को ऐसे ही घेरने का काम आगे भी किया जाएगा और इस सरकार को देश की जनता के सामने झुकना ही होगा, देश की जनता के हित में फैसले लेने ही होंगे। भले ही यह सरकार पार्लियामेंट से किसी भी बिल को पास करवा देती हो, लेकिन जब तक जनता उसे स्वीकार नहीं कर लेती तब तक ये सरकार किसी भी कानून को ऐसे ही देश में लागू नहीं करवा पाएगी। और यही वजह है कि बीते एक साल से किसान की तरफ से देश भर में ये आंदोलन किया जा रहा था, इस कृषि कानून को काला कानून बताया जा रहा था। ऐसे में आज tejpratap yadav ने केंद्र सरकार पर हमला बोला और साथ ही साथ ये कह दिया है कि ये थूक चाटने जैसी बात है, क्योंकि पहले कृषि कानून को वा-, लागू करने की बात PM Modi ने कही और आज वो वापस इस कृषि कानून को वापस ले लेते हैं। इसी को थूक चाटने की तुलना जो है इसे की गई है और tejpratap yadav की तरफ से ये बड़ा हमला केंद्र सरकार पर किया गया है। बता दें कि आज ऐतिहासिक फैसला PM Modi ने लिया और उन्होंने बताया कि जैसे ही, अ, महीने के अंत में संसद की शुरुआत होगी वैसे ही इस तीन कृषि कानून को रद्द कर दिया जाएगा। तो अब ये ऐतिहासिक फैसले को लेकर विपक्ष की तरफ से केंद्र सरकार पर हमले बोले जा रहे हैं, अहंकार की हार बताई जा रही है और किसानों की जीत बताई जा रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।